दोस्तों, अगर आप कोई बिजनेस चलाते हैं, चाहे वो छोटा हो या फिर बड़ा हो, और अगर आपको कोई ऐसे टूल की ज़रूरत है जिसके ज़रिए आप इनवॉइसिंग, जीएसटी मैनेजमेंट, अकाउंटिंग जैसी चीज़ कर सके, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे ये सब आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं easy invoice manager by GimBook app के जरिए। इसके जरिए आप banking, GST management, invoicing, expense management, inventory management जैसी चीज़ें बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इस ऐप का यूजर इंटरफेस सीखने में काफ़ी इजी है और यूजर फ्रेंडली है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर और सीखते हैं कि आपको कैसे इसको यूज करना है। तो
डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर से आप इंस्टॉल और ओपन कर लेंगे और यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको साइन अप पर क्लिक कर देना है। तो आपका करंट मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। अगर आप उसमें साइन अप करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अगर आप दूसरा कोई मोबाइल नंबर यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर यूज़ अनदर मोबाइल नंबर पर क्लिक करके उस पर साइन अप कर लेंगे। उसके बाद साइन अप करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपकी कंट्री अपने आप ही डिटेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप अपनी कंपनी का या फिर आपका शॉप का जो भी नाम है वो यहाँ पर ऐड कर लेंगे। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर तो आ ही गया होगा और यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल देंगे। तो यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड रखेंगे वही पासवर्ड आप यहाँ पर भी डाल देंगे और यहाँ पर अग्रीमेंट पर क्लिक करके यहाँ पर साइन अप पर क्लिक कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पर से आपको आपका सेक्टर सिलेक्ट कर लेना है, आपका बिजनेस कौन से टाइप का है वो यहाँ पर से आप सिलेक्ट कर लेंगे। टैक्स इनवॉइस क्रिएट करने के लिए यहाँ पर क्रिएट न्यू पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो यहाँ पर टैक्स इनवॉइस पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो यहाँ पर बिल ऑफ सप्लाई पर आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर से आप अपने इनवॉइस की डेट सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये डिफ़ॉल्ट ही आ जाएगी, लेकिन अगर आपको इसमें चेंज करना है तो यहाँ पर से आप उसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपके पास इनवॉइस प्रेफिक्स है, अगर आपकी कोई सीरीज़ है तो यहाँ पर से आप उसको ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टैप करना है और एडिट कर लेना है। यहाँ पर से आप इनवॉइस नंबर डाल सकते हैं। मेरा पहला ही इनवॉइस है जो कि मैं अभी बना रहा हूँ, तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वन लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके इसमें चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इनवॉइस क्रिएट करने के लिए आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी। उसमें सबसे पहली डिटेल्स है सप्लायर डिटेल्स। तो यहाँ पर आपको आपकी कंपनी की डिटेल्स ऐड करनी होगी। उसके लिए यहाँ पर आपको पेंसिल के आइकन पर टैप कर लेना है। यहाँ पर आपके कंपनी का नाम बाय डिफ़ॉल्ट ही आ जाएगा, लेकिन अगर आपको इसमें एडिट करना है तो यहाँ पर से आप इसमें एडिट कर सकते हैं। दोस्तों, आपका जीएसटी नंबर जो है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आप अपना पान कार्ड नंबर डाल देंगे। यहाँ पर आपको आपका ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर बाय डिफ़ॉल्ट ही आ गया होगा, लेकिन अगर आपको इसमें चेंज करना है तो यहाँ पर से आप उसमें भी चेंज कर सकेंगे। यहाँ पर से आप अपना एड्रेस प्रॉपरली डाल देंगे। यहाँ पर से आप अपना सिटी डाल देंगे और यहाँ पर से आप अपना स्टेट जो भी है वो सिलेक्ट करके यहाँ पर अपना पिन कोड एंटर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं ये सभी डिटेल्स अभी ऐड कर देता हूँ और यहाँ पर से आप अपनी कंपनी का लोगो भी अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह आप अपना लोगो अपलोड कर लेंगे और यहाँ पर आप सेव पर क्लिक कर लेंगे और उसके बाद आपको बायर की डिटेल्स ऐड करनी होगी। तो यहाँ पर ऐड बायर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर पंद्रह अंकों का बायर का जीएसटी नंबर अगर है तो यहाँ पर वो ऐड कर दीजिए। यहाँ पर बायर की कंपनी का नाम जो भी है वो आप यहाँ पर ऐड कर देंगे। यहाँ पर उसका ईमेल आईडी, यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर, यहाँ पर उसका एड्रेस अच्छे से परफेक्ट ऐड कर देंगे। यहाँ पर उसका सिटी, यहाँ पर उसका पिन कोड और यहाँ पर से उसका स्टेट जो भी है वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं ये ऐड कर लेता हूँ। तो मैंने अपनी डिटेल्स ऐड कर ली है और यहाँ पर आपको जीएसटी ट्रीटमेंट टाइप आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। तो अगर बायर सिर्फ कस्टमर है और वो जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ पर आप टिक कर सकते हैं। अगर बायर एक बिजनेसमैन है, उसका खुद का बिजनेस है और वो जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो यहाँ पर से आप क्लिक कर लेंगे। अगर बायर का अनरजिस्टर्ड बिजनेस है तो यहाँ पर आप टिक कर लेंगे। और अगर बायर आउट ऑफ इंडिया में है और वो सिर्फ एक कस्टमर है और अगर आप उसको गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। और अगर बायर से से है यानी कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन से है और वो सीएसटी में रजिस्टर्ड है तो आप यहाँ पर टिक कर लेंगे। और अगर आप बायर के पास से परचेज भी करते हैं तो यहाँ पर आप टिक कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर टिक करेंगे तो बायर जो है वो सेलर के लिस्ट में भी ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर से आप कंसाइनी की डिटेल्स जो है वो ऐड कर सकते हैं। कंसाइनी यानी कि बायर की तरफ से जो गुड्स रिसीव करेगा वो। तो सबसे पहला ऑप्शन है show consignee same as above, यानी कि बायर ही अगर कंसाइनी है तो यहाँ पर आप टिक रख सकते हैं। और अगर आपने कंसाइनी नहीं रखा है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पर आप टिक कर सकते हैं। और अगर आपको कंसाइनी ऐड करना है तो यहाँ पर आपको ऐड कंसाइनी पर क्लिक कर देना और यहाँ पर ऐड कंसाइनी पर क्लिक करके आप कंसाइनी को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर से आपको आपकी प्रोडक्ट्स की डिटेल्स ऐड करनी है तो यहाँ पर ऐड प्रोडक्ट्स पर आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर से आप अपनी प्रोडक्ट का नाम एंटर कर देंगे। यहाँ पर से आप उसकी क्वालिटी को डिस्क्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्वांटिटी डाल देंगे, यहाँ पर आप एच एस एन नंबर डाल देंगे, यहाँ पर आप यूनिट प्राइस डाल देंगे और यहाँ पर से आप यूनिट को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप बायर को कुछ डिस्काउंट देना चाहते हैं तो यहाँ पर से परसेंटेज और अमाउंट वाइज दे सकते हैं और यहाँ पर से डिस्काउंट की अमाउंट को एंटर कर लेंगे। और यहाँ पर से आप टैक्स की डिटेल्स को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ पर से जीएसटी के स्लॉट को सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप जीएसटी को ऐड नहीं करना चाहते, टैक्स को नहीं ऐड करना चाहते तो यहाँ पर से आप इसको डिसेबल भी कर सकते हैं। और यहाँ पर सेव करने पर आपकी प्रोडक्ट ऐड हो जाएगी। और अगर आप नई प्रोडक्ट को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड प्रोडक्ट पर क्लिक कर लेंगे और सेम प्रोसेस आपको फॉलो करनी है और दूसरी प्रोडक्ट भी आपकी ऐड हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपनी सेकंड प्रोडक्ट भी ऐड कर ली है। इसी तरह आप जितनी प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर से ऐड कर सकते हैं। और आप जो भी प्रोडक्ट ऐड करोगे, जितनी भी ऐड करोगे उसके हिसाब से यहाँ पर अपने आप ही अमाउंट कैलकुलेशन हो जाएगा। यहाँ पर से आप अपने ट्रांसपोर्टेशन की डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर अदर कुछ डिटेल्स आप ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर से आप अपने बैंक की डिटेल्स को ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप टर्म एंड कंडीशन को भी ऐड कर सकते हैं। ये डिफ़ॉल्ट ही कुछ सेट की गई है, लेकिन अगर आप इसमें चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर से आप वो भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर से आप सेलर में अपनी सिटी का नाम ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी सिटी का नाम ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर से आप अपनी सिग्नेचर को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप अगर टैप कर लेंगे तो यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा।
तो यहाँ पर से आप अपनी ई सिग्नेचर कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देंगे तो वो सिग्नेचर यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। तो दोस्तों हमने हमारी इनवॉइस की सभी जो डिटेल्स है वो ऐड कर ली है। वो सब डिटेल्स ऐड करने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका बिल सेव हो जाएगा। उसको देखने के लिए यहाँ पर आपको प्रीव्यू पर क्लिक कर लेना है। तो अगर आपको इस इनवॉइस को डाउनलोड करना है तो यहाँ पर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको इसको पीडीएफ के रूप में सेव करना है तो यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो वो पीडीएफ में सेव हो जाएगा। और अगर आपको इसको किसी को शेयर करना है, मान लीजिए कि बायर को ही आपको शेयर करना है, तो यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे और अपने व्हाट्सएप या फिर अदर सोशल मीडिया के जरिए आप सीधा ही उसको ये सेंड कर सकते हैं। अगर आपको और कोई इनवॉइस क्रिएट करने हैं तो यहाँ पर क्रिएट न्यू पर क्लिक करके आप वो क्रिएट कर सकते हैं। आपने जितने भी इनवॉइस क्रिएट किए होंगे वो आपको यहाँ पर Invoices पर दिखाई दे जाएंगे। तो, तो दोस्तों यहाँ पर से आप बायर को रिमाइंडर भी भेज सकते हैं। और यहाँ पर कलेक्ट इन बैंक वाला ऑप्शन आता है, यहाँ पर अगर आप टैप कर लेंगे तो यहाँ पर से आप अपना यूपीआई आईडी एंटर करके उसमें भी सीधा ही पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। और अगर बायर पेमेंट कर देता है तो यहाँ पर आपको रिकॉर्ड पेमेंट पर क्लिक कर लेना है। बायर जिस डेट पर पेमेंट करता है यहाँ पर से आप उस डेट को अपडेट कर सकते हैं। बायर ने किस मोड पर पेमेंट किया है वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेंगे, कैश में किया है, चेक में किया है या फिर नेट बैंकिंग में किया है। और यहाँ पर आप सेव पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पर परचेजेस पर से आप अपने परचेस की डिटेल्स यहाँ पर सेव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर परचेसेस पर क्लिक कर लेना है। अगर आपके पास परचेस का बिल है तो यहाँ पर आप अपलोड बिल पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर से आप purchase date, purchase invoice number डाल लेंगे और यहाँ पर से आप सेलर की डिटेल्स ऐड कर सकेंगे। तो यहाँ पर आप ऐड पर क्लिक करके और भी सेलर को ऐड कर सकते हैं। और अगर आप परचेस की डिटेल क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैंने टैक्स इनवॉइस क्रिएट करते वक्त जो आपको समझाया था बिल्कुल सेम वही डिटेल्स आपको यहाँ पर सभी फिल कर देनी है। तो यहाँ पर से ये सभी डिटेल्स ऐड करके आप सेव कर लेंगे। और अगर आप कोटेशन क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर कोटेशन पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर वापस से कोटेशंस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर क्रिएट न्यू पर क्लिक कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और यहाँ पर आपको बायर को ऐड कर देना है, जिसको आप कोटेशन सेंड करना चाहते हैं उसको यहाँ पर आप ऐड कर देंगे। और अगर बायर कंसाइनी रखता है तो उसकी डिटेल्स आप यहाँ पर से ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर से उसका कॉन्टैक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर से आप प्रोडक्ट की डिटेल्स को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऐड प्रोडक्ट पर आप क्लिक कर लेंगे और उसके बाद आप जो भी प्रोडक्ट का कोटेशन देना चाहते हैं उसके ऊपर आप टैप कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर टैप कर लेता हूँ। प्रोडक्ट की क्वांटिटी आप यहाँ पर ऐड कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि कस्टमर ने टोटल 50 प्रोडक्ट का कोटेशन मंगवाया है तो मैंने यहाँ पर वो ऐड कर दिया और पर यूनिट क्या प्राइस होगा वो आप यहाँ पर से चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये ऐड कर देता हूँ। इसी तरह यहाँ पर से आप टैक्स की डिटेल्स को भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर से आप सभी कोटेशन की डिटेल्स को ऐड कर लेंगे और यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे ही प्रोडक्ट की डिटेल्स ऐड कर लेंगे उसके बाद कोटेशन की अमाउंट आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। और यहाँ पर कुछ ऑप्शनल डिटेल्स वगैरह है जो कि मैंने आपको पहले ही समझाया था, वो आप यहाँ पर से ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपका कोटेशन रेडी हो जाएगा। उसको देखने के लिए आप यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर से आप बायर को सीधा ही शेयर कर सकते हैं किसी भी सोशल मीडिया में। यहाँ पर से आप प्रोफॉर्मा इनवॉइस को क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पर से आप पेमेंट की रिसिप्ट जो है वो किसी को भी शेयर कर सकेंगे। और यहाँ पर से आप पेमेंट मोड को देख सकते हो और उसे मैनेज भी कर सकते हैं। और यहाँ पर से डेबिट नोट्स और परचेस रिटर्न नोट भी रख सकते हैं। और सेम तरह यहाँ से आप क्रेडिट नोट्स और सेल रिटर्न को मैनेज कर सकते हैं। अगर आपका टर्न ओवर 50 करोड़ से ज़्यादा का है तो यहाँ पर से आप ई इनवॉइस भी बना सकते हैं। ई इनवॉइस बनाने के बाद एक ही क्लिक में यहाँ पर से ई वे बिल भी क्रिएट हो जाएगा। और अगर आप चाहे तो बाद में उसे कैंसिल भी कर सकते हैं या फिर व्हीकल नंबर को अपडेट भी कर सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पर GST फाइलिंग एंड रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर से आप अपनी इन्वेंटरी को मैनेज कर सकते हैं, करंट स्टॉक में आप चेंजेस कर सकते हैं और नई प्रोडक्ट को ऐड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर से आप अपनी बैंक को ऐड करके पेमेंट करना, बैंक स्टेटमेंट डाउनलोड करना और अकाउंट बैलेंस चेक करने जैसी सुविधा का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पर एक्सपेंसेस पर से आप अपने एक्सपेंस को ऐड कर सकते हैं और एक्सपेंसेस को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर लेजर पर से आप अपनी खाता बही को मैनेज कर सकते हैं, बायर को ऐड कर सकते हैं, सेलर को ऐड कर सकते हैं और कैश और बैंक वगैरह डिटेल्स जो है वो यहाँ पर से ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों इस ऐप की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर से आपको अब लोन भी मिल सकती है। अगर आपको आपके बिजनेस के लिए लोन चाहिए तो यहाँ पर से आप लोन भी ले सकते हैं। अपने पान कार्ड के ऊपर से आप देख सकते हैं कि आप लोन के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है। आप कितनी लोन के लिए एलिजिबल है वो भी आपको पान कार्ड के ऊपर से ही पता चल जाएगा। दोस्तों और तो और अगर आपकी प्रोफाइल एलिजिबल होगी तो सिर्फ 10 मिनट में आपकी लोन अप्रूव हो जाएगी और सिर्फ 24 आवर्स में आपके बैंक अकाउंट में वो लोन की अमाउंट क्रेडिट भी हो जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर लोन लेने के लिए आपको कोई भी पेपर वर्क बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा, बस आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स के आधार पर ही यहाँ पर लोन चौबीस घंटे में मिल जाएगी। इन शॉर्ट दोस्तों यहाँ पर आप डिजिटल प्रोसेस से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से लोन अपने बिजनेस के लिए पा सकते हैं।
तो दोस्तों कुछ इस तरह आप easy invoice manager by GimBook app के जरिए इनवॉइसिंग, अकाउंटिंग, बैंकिंग वगैरह बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका आंसर दूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE जरूर से।